बाब छः Pani Se Gaara और दुनिया के पहले कातिल को सज़ा सुनाई थी खुद मुसन्निफ़ आला ने। क्या वो मौत थी? नहीं, वो ज़िंदगी थी। और कह दिया था खुदा ने कि ए काबिल, तुम फिरोगे ज़मीन में मफरूर, बदनसीब, निशान ज़दा होकर, और तुम्हारी पेशानी के निशान से पहचान लेगा तुम्हें हर मिलने वाला। और ये भी फरमाया कि कोई कत्ल ना करे काबिल को, क्योंकि जो कोई कत्ल करेगा काबिल को मैं उसे खुद सज़ा दूंगा। सात गुना ज़्यादा। हेनरी लॉन्ग फेलो की तहरीर टेबल टॉक से माखूज़। जवाहरात बिल्कुल सुनसी हुई ज़ुमर को देख रही थी। गो कि वो ये चाहती थी कि ज़ुमर फ़ारिस से इंतकाम ले, मगर फिर भी इतनी तेज़ी से होता सब कुछ उसे मुस्तरब कर रहा था। उससे बज़ाहिर मुस्कुरा कर सामने देखा जहाँ शादी का फंक्शन रोशनियाँ नज़र आ रही थीं और हमाद और किरण भी। ऑफ कोर्स मैं तुम्हारी मदद करूँगी, लेकिन ये इंतकाम फ़ारिस से है या खुद अपने आप से? पहला पूरा हो जाए तो दूसरा भी काबिल कबूल है मुझे। ज़ुमर भी सपाट नज़रों से सामने देख रही थी। क्या तुम उसका मुकदमा रीओपन नहीं कर सकती? अगर अदालत उसको सज़ा दे तो ज़्यादा बेहतर। आप मेरी मदद करेंगी या मैं किसी और के पास जाऊँ? आपको याद होगा आपने मेरे पास आकर मुझे पेशकश की थी कि अगर कभी मेरा इरादा बदला तो आप मेरे इंतकाम में मेरी मदद करेंगी। उसे सर्च सपाट से अंदाज से उसे देखा तो जवाहरात फ़ौरन मुस्कुराई, आगे बढ़कर नरमी से उसका हाथ दबाया। श्योर, मैं अपनी बात पे कायम हूँ। ये सब कुदरती तरीके से होगा। बहुत जल्द तुम्हारे घर तुम्हारा रिश्ता लेने आएगा वो। बस तुम इस अमर को यकीनी बनाना कि तुम्हारे वालिद इनकार न करें। Thanks. ज़ुमर का लहजा ठंडा हुआ था। जवाहरात खामोशी से सामने देखने लगी। वो जहन में एक नया लाहे अमल तरतीब दे रही थी। फंक्शन अब अपने इख्तिताम की जानिब रवां दवां था। saadi हनीन के साथ खामोशी से बैठा गाहे बगाहे दूर खड़ी हल्की आवाज़ से बातें करती ज़ुमर और जवाहरात पे नज़र डाल लेता। जवाहरात ने उसे खुद को देखता पाया तो नज़ाकत से मुस्कुराई। saadi जबरन मुस्कुराया और रुख फेरा तो हनीन पे नज़र पड़ी। वो गर्दन ज़रा मुड़कर दूर hashim को देख रही थी। आंखों में नापसंदीदगी उभरी, चेहरा हनीन के करीब किया।
आइंदा उनसे बात करने की ज़रूरत नहीं है, ना उनकी किसी बात का एतबार करना।
हनीन ने चौंक कर उसे देखा, कदरे दिल गिरफ्तगी से। वो झूठ नहीं कह रहे थे, उनको वाकई अफसोस है। कदरे रुकी, उनको अलीशा के लिए वाकई अफसोस है।
जाने भी दो हनीन।
वो बेजार सा पीछे हुआ, फिर वहाँ से उठाया। हॉल के कोने में खुलते दरवाजे पे वो रुका। वो मर्दों के लिए मुख्तस रेस्ट रूम से अंदर शीशे से ढकी दीवार और सामने लगे पीस सन की गिटार उसके आगे बाथरूम से saadi एक बेसिन के सामने आ खड़ा हूँ। नल खोला, चेहरे पे छींटे मारे, नल बंद किया, साथ रखे टिश्यू उठाए, हाथ साफ किए, चेहरा उठाया तो ठटक कर रुका। आईने में अपने अग में hashim खड़ा नजर आया था। दोनों हाथ पैंट की जेबों में डाले, फिटेड कोट का बटन बंद, नरमी से बगैर मुस्कुराहट के उसे देखता।
तुम मेरे ऑफिस नहीं आए। मेरी सेक्रेटरी ने दोबारा तुम्हें फ़ोन किया मगर तुमने उठाया नहीं। मैं मसरूफ़ था।
वो सर झुकाए हाथ साफ करते हुए बोला। hashim सोचती हुई नजरों से उसका चेहरा देखता रहा।
क्या इस हफ्ते आओगे? जी आऊँगा। मुझे और आपको बात करने की वाकई ज़रूरत है।
टिश्यू टोकरी में फेंक कर saadi संजीदगी से कहते हुए मुड़ा।
तुम्हारे पास कुछ है saadi जो मेरा है। तुम्हें चाहिए कि तुम मुझे वो पुरअमन तरीके से लौटा दो, नहीं तो क्या करेंगे आप?
saadi कदम कदम चलता उसके सामने आया और उसकी आंखों में देखा। hashim शक उसे देखता रहा। सात साल पहले जिस मासूम लड़की से वो मिला था वो ये नहीं था। hashim के माथे पे बल आए।
मैं कुछ नहीं करूँगा बच्चे, सवाए एक नसीहत के। जिस शख्स के ख़ानदान के दो लोग कत्ल हो चुके हों उसको एहतियात से काम लेना चाहिए कि कहीं अगला नंबर उसी का ना हो।
saadi के चेहरे पे अजीब सा दुख उभरा। मन में सुकड़ कर उसे कदरे ताज्जुब से hashim को देखा।
क्या आप मुझे जान से मारने की धमकी दे रहे हैं? क्या आप मेरी जान ले सकते हैं?
hashim ने जेब से हाथ निकाल कर आदतन saadi का शाना थपथपाने को आगे बढ़ाया, मगर जैसे ही उसका हाथ saadi के कंधे को छुआ वो करंट खाकर एक कदम पीछे हुआ। दोनों हाथ उठा दिए और बहुत ज़ब्त से एक एक लफ्ज़ चबा कर बोला,
अपने इन हाथों से मुझे मत छूइएगा।
hashim का हाथ हवा में मुअल्लिक रह गया। फिर उसे सख्त तासुरात के साथ सर को हम दिया, हाथ वापस नीचे कर लिया और हटकर खड़ा हो गया। saadi तेज़ी से बाहर निकल गया। hashim ने एक नज़र अपने खाली हाथ को देखा, वो सफ़ेद था, पतली उंगलियां बाकायदगी से मैनीक्योर शुदा। उससे हल्का सा सर झटका, दिल में गहरा कर्ब उतरा। क्या वो दोनों वाकई वापस नहीं जा सकते थे? अच्छे वक्तों में वापस। वो बाहर आया तो नौशीरवान बेजार सा खड़ा दूर कुर्सी पे बैठी हनीन और saadi को घूर रहा था, जैसे बस सा जलता हो दोनों बहन भाई को गोली मार दे।
क्या बकवास की थी मैंने? इसकी बहन का पीछा छोड़ दो।
उसने आकर सख्ती से कहा तो शेरू ने गड़बड़ा कर भाई को देखा, फिर लापरवाही से शाने उचका दिए।
मुझे क्या? हम्म।
hashim ने घूर कर उसे देखा।
तुम अभी तक उस शहरीन ट्रॉमा से नहीं निकले शेरू, बहुत हो गया। इसकी वजह से मैं शहरीन को कभी पा नहीं सकूंगा। पिछले एक हफ्ते से यही सोच सोच कर मेरा दिमाग खोल रहा है और आप कहते हैं बहुत हो गया। ओ प्लीज़।
hashim ने बेजार सा होकर सर झटका।
हमारे पास इससे बड़े मसाइल हैं। और क्या मसला है? आपने कहा था वो आपके डॉक्यूमेंट्स नहीं खोल सकेगा, फिर?
नौशीरवान हैरान हुआ।
मगर वो जानता है कि मेरे हाथ पे किस किस का खून है।
कहते हुए अपने हाथों को देख रहा था। नौशीरवान के अबरू ताज्जुब से तने।
वो Faris Ghazi के फाइल्स वगैरह के पीछे था, फ़ारिस को बाहर लाने की कोशिश कर रहा था, मगर उसे ये कैसे पता चल सकता है कि आप किसी कत्ल में मुलव्विस? उसे मालूम है शेरू, और फ़िलहाल यही सबसे बड़ा मसला है। मगर हाँ, तुम उसको नहीं छेड़ोगे, मैं सब संभाल लूँगा, तुम कुछ नहीं करोगे।
बरमी से उसको तनबीह की। नौशीरवान ने लापरवाही से शाने उचकाए।
ओके।
और फिर से उन्हीं नज़रों से दूर बैठे saadi को देखने लगा। वो लोग अब घर जाने की तैयारी कर रहे थे। फंक्शन ढलते चांद की तरह दम तोड़ रहा था। आगे अंधेरी रात थी। कब से है एक हुर्फ पे नसें जमी हुई, वो पढ़ रहा हूँ जो नहीं लिखा किताब में। ज़ुमर शादी की तकरीब से लौटी तो उसकी हिदायत के मुताबिक सदाकत प्रोसिक्यूटर बसारत से केस फाइल्स ले आया था। वो एक बड़ा सा बॉक्स था जो उसी कमरे के फर्श पे रखा था। वो अब्बा को सलाम और शब्बे बगैर एक ही सांस में कह आई। दरवाज़ा मुकफ़्फ़िल किया, पर्स परे फेंका, फिर अलमारी खोली, निचले खाने से एक छोटा डब्बा निकाला जिसमें से अखबार के तराशे उस सुबह निकल कर बाहर जा गिरे थे जब फ़ारिस बरी हुआ था। वो सुबह जब सब कुछ बदल गया था। डब्बा उससे बड़े बॉक्स के करीब ऊंधा किया, कागज़, तराशे, नोट्स का ढेर लग गया। फिर उससे बॉक्स को भी उल्टा दिया। झुककर जूते के स्ट्रैप्स खोलकर उन्हें परे उछाला। घुंघराले बालों का गोलमोल जूड़ा बनाकर वो नीचे बैठ गई। जल्दी जल्दी उन चीज़ों को उलट पुलट कर दी। वो कुछ तलाश कर रही थी। अबरू भींचे हुए, लब सख्ती से पेवस्त, आंखों में गुस्सा। फिर ढेर तले से उससे एक तस्वीर निकाली, फिर दोबारा हाथ मारा। ये रही दूसरी तस्वीर। ज़ब्त भरी सांस ली, तस्वीर लेकर उठी, नंगे पाँव चलती दीवार तक गई जहाँ ऊंचा और चौड़ा सा ग्रीन बोर्ड आवेज़ां था। ज़ुमर ने एक पिन उतारी और पहली तस्वीर वहाँ सामने लगाई, फिर दूसरी भी। कदरे पीछे हटकर धुंधी से उनको देखा। ज़रताशा गाज़ी और Faris Ghazi, ये उसका बोर्ड था और अभी उसे ये भरना था। वो वापस पलट आई, नीचे ढेर लगी चीज़ों को उठाकर स्टडी टेबल पर रखा। तरतीब से सलीके से अंदर उठता उबाल कुछ कम हुआ था। उसे मालूम था उसे क्या करना है, मगर पहले हुज्जत तमाम करनी थी। अपने ज़मीर को मुतमईन करना था कि हाँ, वाकई हर रास्ता बंद होने के बाद मैंने ये कदम उठाया। इंसाफ के दरवाज़े बंद हुए तो मैं इंतकाम की तरफ आई। वो सपाट संजीदा चेहरे के साथ कुर्सी पे बैठ गई। कागज़ों का पलंदा सामने रखा, टेबल लैंप ऑन किया। पहले सफ़े की पेशानी पे दर्ज था, सरकार बानाम Faris Ghazi.
जुमर की निगाहें लफ्ज़ लफ्ज़ अबूर करती गईं। खिड़की के बाहर रात गहरी थी और हर गुजरता पल उसको मज़ीद अंधेरा करता जा रहा था। यहाँ तक कि वो तारीकी की इंतहा को पहुँच गई। इतनी स्याह इतनी स्याह कि जैसे सारी रोशनियाँ दम तोड़ गई हों और फिर फूट फुट गई। सुबह की पहली किरण नुमादार हुई। रोशनी को जैसे कोई रोशन मिल गया, वो फैलती गई, कतरा कतरा, किरण किरण, और फिर रोशनी भी खूब तर होकर पुरानी होती गई। सफ़ेद टी शर्ट और नीली जीन्स से मलबूस saadi ने जब जुमर के कमरे का दरवाज़ा खटखटाया तो सूरज सवा नेज़े पे था। एतवार की सुस्त सुबह आज भी सुस्ती। उसको पिछले एतवार की सुबह याद आई जब जुमर उसके रेस्टोरेंट आई थी और उससे गुर्दे के बारे में सवाल किया था। वो उदासी से मुस्कुराया, फिर सर झटका, दरवाज़ा दोबारा बजाया, कोई जवाब नहीं। saadi ने आहिस्ता से दरवाज़ा धकेला तो वो खुलता चला गया। अंदर का मंजर वाज़ेह हुआ। फर्श पे बेशुमार कागज़ बिखरे हुए थे, तस्वीर, फोटो स्टेट। वो आहिस्तगी से चलता अंदर आया। ताजुब से सर उठाकर दीवार को देखा। बोर्ड भरा हुआ था। ऊपर वारिस और जरताशा की तस्वीर और उनके आगे पीछे ऊपर नीचे बेशुमार तराशे, कागजात और स्टिकी नोट्स चस्पां थे। सरकार बानाम Faris Ghazi से मुतल्लिका शहादतें, सबूत ना तमाम वजूहात, नाकाफ़ी गवाहियाँ सब वहाँ मुख्तसरन सजा था। saadi ने गर्दन मोड़कर स्टडी टेबल की तरफ देखा। वहाँ भी फाइल्स बिखरी थी और एक खुली फाइल पे सर रखे वो सो रही थी। आंखें बंद, नाक की लोंग चमकती हुई और ढीला जूड़ा खुलकर बिखर चुका था। वो हल्का सा मुस्कुराया, फिर करीब आया, मेज़ के किनारे हाथ रख कर झुका।
फुफ्फू,
saadi ने नरमी से उसके सर पे हाथ रखा।
आपकी तबीयत ठीक है? मैं आपका सर दबा दूं?
हम्म कहकर वो सर उठाने लगी तो वो सीधा हो गया। बंद आंखों से चेहरे से बाल हटाती सीधी हो बैठी। लटे कान के पीछे उड़सी, आंखों को पोरों से मसला, फिर चेहरा मोड़कर गुलाबी ख्वाब दीदा आंखों से उसे देखा, हल्का सा मुस्कुराई। तुम कब आए?
अभी मुझे रात को लगा था आप ठीक नहीं हैं, आप कुछ परेशान लग रही थी।
जहन के पर्दे पे जौहरात से बात करती जुमर उभरी, फिर एक फिक्रमंद निगाह बिखरे कागज़ों पे डाली।
आप क्या कर रही हैं जुमर?
ओह ये, उसे ज़रूर देखा। ये प्रोसिक्यूटर बसारत ने भेजे हैं। वो कसलमंदी से उठी और चीज़ें सुस्रोई से समेटने लगी।
डेढ़ साल पहले मैं भी यही कर रहा था, मगर आपको यहाँ कुछ भी नहीं मिलेगा।
तुम ठीक कह रहे हो। खिलाफ़ तवक्को जुमर ने संजीदगी से उसे देखकर कहा। saadi एकदम चुप सा होकर उसी को देखने लगा। वाकई ये केस मुर्दा है। कोई भी चीज़ ये साबित नहीं करती कि फारिस गिल्टी है। वो अब फाइल में सफ़े तरतीब से लगा रही थी।
सवाए आपकी गवाही के। मतलब?
वो एहतियात से एक एक लफ्ज़ कह रहा था।
मतलब जो आपने कोर्ट में कहा, यानी कि फायरिंग से पहले Faris Ghazi के नंबर से Faris Ghazi की आवाज़ में आपको कॉल की गई थी।
और तुमने? ज़ुमर ने पुरसकून ठंडी निगाहों से उसका चेहरा देखा। अपने वकील के ज़रिए कोर्ट में ये साबित कर दिया कि वो कॉल जाली थी, कोई सॉफ्टवेयर यूज़ करके फारिस से मुशाबा आवाज़ बनाई गई थी।
जी, क्योंकि वो जाली थी और इसीलिए जज ने मामू को रिहा कर दिया।
You know Saadi, तुम ठीक कह रहे हो। ज़ुमर ने समझने वाले अंदाज में इस बात में सर हिलाया। हो सकता है मुझे वाकई सेटअप किया गया हो, वो सब झूठ हो। मेरी गलत गवाही की वजह से फारिस, नाम लेना भी अज़ियतनाक था, ने चार साल जेल में काटे। ये केस मुकम्मल तौर पर पढ़ने के बाद गैर जानिबदारी से मुझे वाकई ये लग रहा है कि मैं ही गलत हूँ। मुझे नहीं पता, मगर मेरा नहीं ख्याल अब मेरे पास कोई वजह बाकी रह गई है तुम्हारे मामू को मवर्द इल्ज़ाम ठहराने की। इसलिए गो कि मेरा दिल पूरी तरह साफ नहीं हुआ, मगर मैं अपने इल्ज़ामात से पीछे हटती हूँ। संजीदगी से कहती वो फटाफट कमरे की चीज़ें अपनी जगह पर वापस ला रही थी। अगर मैं गलत हूँ और तुम सब ठीक हो, और शायद ऐसा ही हो, तो मैं हार मानती हूँ।
मैं ये नहीं चाहता कि आप हार माने।
उसको दुख हुआ था। गुड, फिर तुम मुझे एक बात बताओ, फारिस ने जो मुझे कॉल की थी वो तुम्हारे बाकोल जाली आवाज़ थी? व्हाटएवर, उसकी रिकॉर्डिंग तुम्हें कहाँ से मिली?
रिकॉर्डिंग?
saadi के हलक में कुछ फंसा। डेढ़ साल पहले तुम्हारे वकील ने वो रिकॉर्डिंग अदालत में पेश की थी और तुम्हारे एक्सपर्ट गवाह ने यह साबित किया था कि उस वो, वो आवाज़ का वॉइस प्रिंट saadi की आवाज़ के वॉइस प्रिंट से मुख्तलिफ है और उस रिकॉर्डिंग का सोर्स तुम लोगों ने कभी जाहिर नहीं किया था। क्या तुम मुझे बताओगे वो तुम्हें कहाँ से मिली? उसकी संजीदा भूरी आंखें saadi पे जमी थी। saadi ने उसको देखते हुए लब खोले फिर बंद किए, ज़रा सा सोचा फिर ठहर ठहर कर बोला,
मैं जवाब देने से इनकार करता हूँ इस बुनियाद पे कि मेरा जवाब मुझे मुर्तकब इल्जुर्म ज़ाहिर कर सकता है।
कानून शहादत आर्टिकल पंद्रह के तहत तुम्हें ये इस्तिस्ना हासिल नहीं है, क्योंकि ऐसे जवाब पे तुम्हारे खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है।
चूँकि हम कोर्ट में नहीं हैं, इसलिए मैं जवाब न देने का हक रखता हूँ।
ओके। ज़ुमर गहरी सांस लेकर मुस्कुराई, सर को हम दिया और बाहर आकर सदाकत को चाय के लिए आवाज़ दी। saadi उलझा हुआ खड़ा रहा, फिर पलट कर उसे देखा।
क्या आप Faris Ghazi को बेगुनाह कह रही हैं?
मैं ये कह रही हूँ कि मैं दोबारा उस पर इल्ज़ाम नहीं लगाऊंगी। वो मुतमईन सी कहती राहदारी में चलती गई। saadi ने नज़र मोड़कर बोर्ड को देखा जो मुख्तलिफ कागजात से भरा हुआ था। ज़ुमर ने केस पढ़ा, शहादतें, सबूत, वो सब देखा जिससे वो हमेशा मुंह फेर कर चली जाती थी और उसे यकीन आ गया कि फ़ारिस बेगुनाह है। सीधी सी बात थी, उसे तो खुश होना चाहिए था, मगर पज़ल का कौन सा टुकड़ा गायब था, सादा सी बात में छुपी कौन सी पेचीदगी उसे सुलझा रही थी।
saadi ने कई साल इस लम्हे का इंतज़ार किया था जब फुप्पो तस्लीम कर लें कि फ़ारिस बेगुनाह था। वो लम्हा आया और गुजर गया, मगर वो मुतमईन क्यों नहीं था? क्या इसलिए कि वो कई साल पहले वाला मासूम saadi नहीं था? आज के saadi का दिमाग उसे बता रहा था ज़ुमर इतनी आसानी से मुड़ने वाली टहनी नहीं थी। फिर वो खुद से उलझता बाहर आ गया। अभी उसे एक और जगह भी जाना था। हर एक कदम ओझल था, हर एक काम ज़िंदगी। हम घूम फिर के कूचाए कातिल से आए हैं। कारदार के सर पे वो इतवार मामूल की चुस्ती और गहमा गहमी के साथ तुलू हुई थी। saadi ने नीचे चार दीवारी पे हॉर्न दिया। उसे देखकर गार्ड्स ने दरवाज़ा खोल दिया। कार मखसूस चेक पॉइंट से गुजर कर आगे आई, ढेलान अबूर की और वो रहा सामने ऊंचा महल और उसके अक में छोटी सी इनेक्सी। वो कार उस रोड पे आगे ले गया जो ऊंचे नीचे सब्ज़े के दरमियान से गुजर कर एनेक्सी तक जाती थी। दफ़ातन उससे रफ्तार आहिस्ता कर दी। hashim की अकबी बैल्कोनी का मंजर सामने आया। वो नीचे सब्ज़े पे खड़ा था। ट्राउज़र और आधी आस्तीनों की टी शर्ट में हंसते हुए झुककर अपने पालतू लेब्राडोर कुत्ते के बालों को सहला रहा था। साथ बेख्तियार हंसती पुरजोश सी सोनिया खड़ी थी। वो दोनों मध्यम आवाज़ से बातें करते हंसते जा रहे थे। गाड़ी की आवाज़ पे hashim ने सर उठाया। एक नज़र ड्राइविंग सीट पे बैठे saadi को देखा, दूसरी कार के रुख पे डाली, मतलब वो एनेक्सी जा रहा था। फिर मुस्कुरा कर सीधा हुआ, हल्का सा हाथ हिलाया। saadi ने जवाब में बिना मुस्कुराए दायां हाथ उठाया, पेशानी के करीब ले जाकर सर को हम दिया। खामोश सलाम। अदब पहला करीना है दुश्मनी के करीनों में, और कार आगे ले गया। saadi सर से मुस्कुराहट से उसे दूर जाते देखता रहा, फिर सर झटक कर सोने की तरफ मुतवज्जा हो गया जो उसे कुछ कह रही थी। saadi ने कार एनेक्सी के करीब खड़ी की, पीछे देखे बगैर बरामदे में आया। बेल दबाई, बिजली नहीं थी, तभी घंटी नहीं बजी। उसे दरवाज़ा खटखटाया, जवाब नदारद। उससे इंतज़ार नहीं किया, चाबी उसके पास थी। फ़ारिस ने जेल के ज़माने से उसे दे रखी थी। अंदर आया तो घर खामोश खड़ा था। वो कदरे हैरान सा एक कमरे से दूसरे तक गया। बाहर फ़ारिस की कार तो खड़ी थी। फिर
इधर हूँ नीचे।
फ़ारिस की आवाज़ आई तो वो चौंका, फिर गहरी सांस लेकर बेसमेंट को जाती सीढ़ियों तक आया। नीचे पूरे घर के रकबे जितना बड़ा सा कमरा था जिसमें बड़े बड़े सतून थे। इर्द गिर्द काट कबाड़, पुराना फ्रीज़र, गाड़ी का सामान वगैरह रखा था। एक दीवार पे खाली रैक्स थे। यहाँ किसी ज़माने में फ़ारिस की पिस्तौलों और बंदूकों की कलेक्शन होती थी। जब पुलिस ने उसे गिरफ्तार किया तो सब ले गई, कुछ भी वापस नहीं किया। saadi सीने उतरता तहखाने की फर्श तक आया। अंदर सफ़ेद बल्ब जल रहे थे, फिर भी रोशनी कम लगती थी। फ़ारिस दीवार से लगी मेज़ के आगे खड़ा था। saadi की तरफ पुश्त थी, सर झुकाकर मुंह में कुछ चबाता कुछ कागजात उलट पुलट कर रहा था, मगर saadi ने उसे नहीं देखा।
वो मेज़ के पीछे मौजूद दीवार को देखता कदम कदम आगे आया। वहाँ कोई बोर्ड वगैरह ना था। दीवार पे ही तस्वीर, कागजात, कटिंग्स वगैरह चस्पा थी। ऊपर नीचे दाएं बाएं। ये जुमर की दीवार से ज़्यादा भरी हुई थी। saadi के अबरू फिक्रमंदी से कटे हुए ज़रा हफ्की से रुख फेर कर उसे देखा।
तो आप दो हफ्तों से ये कर रहे थे? कोई एतराज़?
वो प्याले में रखी सौंफ के दाने उठाकर मुंह में रखता मुड़े बिना बोला, अभी तक saadi को नहीं देखा था।
मगर आप कर क्या रहे हैं?
वो उसके साथ आ खड़ा हुआ, आंखें सुखेड़ कर उसका दाना रुख देखा। छोटे कटे बाल और संजीदगी से सुकड़ी सुनहरी सर्द आंखें जो अब दीवार पे जमी थी।
जो सारी ज़िंदगी किया है, तफ्तीश।
वो सुर्ख मार्कर लेकर दीवार तक गया, एक कटिंग चस्पा की और मार्कर से ऊपर सवालिया निशान बनाया, फिर वापस मुड़कर saadi को संजीदगी से देखने लगा।
तुम कैसे आए?
मगर वो अब गर्दन मोड़कर मेज़ के किनारे पे रखे बैग को देख रहा था, जिसमें उसकी ताज़ा ताज़ा मंगवाई गई गन्स थी और गोलियाँ। और ये सब कुछ देखते हुए saadi को गुस्सा आने लगा। वो उसकी बेगुनाही के सबूत देता थक गया और इधर आकर कोई ये देख ले तो।
क्या ये आपके नाम पे लाइसेंस शुदा है?
नापसंदीदगी से गन्स को देखकर उससे मशकूक नज़रों से फारिस का चेहरा देखा।
नहीं, अगर गिरफ्तार करना है तो कर लो।
तल्खी से कहता वो मेज़ तक वापस आया और कागजात उठाकर दूसरी तरफ रखने लगा। saadi ने बेबसी से उसे देखा।
डेढ़ साल पहले मैं भी यही कर रहा था, मगर ये तफ्तीश आपको कहीं नहीं ले कर जाएगी। इसके आगे बंद गली है। तो फिर तुम सिखा दो कि तफ्तीश कैसे करते हैं। मैं सारी क्लासेस अटेंड करूँगा।
नाक से मक्खी उड़ाता वो असर लिए बिना बोला। saadi उफ करके रह गया, फिर घूम कर उसके सामने आया।
अगर आपको पता भी चल गया कि ये सब किसने किया है तो आपने ये हिस्सा इसलिए लिया है ना ताकि उसको जाकर गोली मार दे। तुम खून के बदले खून पे यकीन नहीं रखते? बिल्कुल रखता हूँ, मगर इंतकाम लेने के भी तरीके होते हैं। आप उसको मार देंगे, कल को उसके खानदान वाले किसी और को मार देंगे, और ये साइकिल ऑफ रिवेंज
इंतकाम का चक्कर
कभी ख़त्म नहीं होगा।
उससे फिक्रमंदी से समझाते हुए आहिस्ता से फारिस की कोहनी थामी।
मामू, हम उनको सज़ा ज़रूर दिलवाएंगे, मगर कानूनी तरीके से, इस तरह नहीं।
फारिस सीधी आंखें करके उसे देखता रहा।
और इस उनमें कौन कौन शामिल है वजाहत करोगे?
saadi ने कोहनी छोड़ी, पीछे हुआ, थूक निकला, ज़रा से शाने उचकाए।
मुझे कैसे पता हो सकता है? यही तो पूछ रहा हूँ, तुम्हें जो कुछ पता है वो कैसे पता है?
saadi ने ठहर ठहर कर नज़रें मिलाए बिना दीवार को देखते हुए जवाबन कहा।
मैं जवाब देने से इनकार करता हूँ, इस बुनियाद पे कि मेरा जवाब मुझे मर्तकब जुर्म साबित कर सकता है। ओ कमोन, तुम्हें ये इस्तिस्ना कानून शहादत आर्टिकल नंबर पंद्रह के तहत हासिल नहीं है वगैरह वगैरह मुझे पता है।
फारिस ने वाकई अबरू उठाकर ताज्जुब से उसे देखा। saadi ने कंधे उचकाए।
जुमर फुप्पो का भतीजा हूँ आखिर, इतना कानून तो मुझे भी आता है।
फारिस के तासुरात कदरे पथरा गए। वो संजीदा सा वापस मुड़ गया। saadi की मुस्कुराहट मद्धम हुई।
क्या हुआ?
जो तुम्हारी फुप्पो ने मेरे साथ किया वो मैं भूला नहीं, इसलिए बेहतर है हम उस तरफ ना जाएं। चाय पियोगे?
saadi का दिल बुरी तरह दुखा, मगर उसने लब खोल कर बंद कर लिए, फिर सर हिलाया।
जी पीऊँगा।
वो कुर्सी खींचने लगा।
ऊपर किचन में सामान रखा है, बना लो। दो कप, मेरे में चीनी ना हो।
वो जो बैठने लगा था रुका, नाराज़गी से उसे देखा और फिर बहुत अच्छा कहकर सीढ़ियों की तरफ बढ़ गया। फारिस बदस्तूर गर्दन झुकाए कागजात खंगाल रहा था। इनेक्सी का किचन लाउंज से मुलहका था, बिल्कुल ओपन। उसे सामान ढूंढा, चूल्हा जलाया, पानी में पत्ती गोया झोंकी, फिर खिड़की को देखा। उस पर कोई पर्दा वगैरह ना था। खिड़कियों के शीशे पे गिफ्ट पेपर लगाकर भूंडी सी बचत की गई थी। और ये तो सबको पता था कि सरताशा एक इंतहाई पुअर लड़की थी। saadi ने खिड़की खोली तो सामने किसर का भी हिस्सा नुमाया हुआ। hashim बॉल कुत्ते की तरफ उछालता, उसे मुंह में कैच करके सोनिया की तरफ भागता। सोनिया हंस हंस कर दोहरी हो रही थी। saadi के चेहरे पे ज़ख्मी सा तासुर आया। उससे खिड़की बंद कर दी, ज़ोर से ठक। एक हफ्ता हो गया था। hashim की फाइल्स वो लेकर भी बेबसी से बैठा था। उसे जल्द अज जल्द सबूत इकट्ठे करके hashim के पास जाना था ताकि ज़ुमर और फारिस की आपस की गलतफहमी दूर हो जाए। ज़हन में आगे का लाहे अमल तरतीब देता वो चाय बनाकर नीचे लाया तो फारिस अपनी भरी दीवार को देख रहा था। निचला लब दांत से दबाए आंखें सुकेड़ कर कुछ सोचता।
ये आदमी,
उसने इलियास फातमी की तस्वीर पे उंगली से दस्तक दी।
ये वारिस का बॉस है। इसे वारिस से इस्तीफ़ा मांगा था। हर बंद गली का सीरा इस शख्स तक जाता है। ये यकीनन कुछ ना कुछ जानता है।
उसने ताईदी नज़रों से saadi को देखा, उससे शाने उचकाया और कप फारिस की तरफ बढ़ा दिया। फारिस ने घूंट भरा, फिर बदमज़गी से उसे देखा।
इसमें चीनी है। ओह, मैं भूल गया, सॉरी।
saadi ने मासूमियत से माज़रत की, कुर्सी पे बैठा और अपने कप से घूंट घूंट भरने लगा। फारिस ने उसे घूर कर सर झटका, फिर दोबारा दीवार को देखने लगा। वहाँ जिस्मा तस्वीर ब्लैक एंड वाइट थी। फिर यकायक उनमें रंग भरने लगा। कोई कोसों कज़ा छाई और सर्द मौसम में बाहर आ उतर आई। फारिस बिल्कुल खामोश सा उन तस्वीर को देखता गया, यहाँ तक कि वो चलने फिरने लगी। गोया चार साल पहले के मनाजिर भी उनके आसपास पेश आ रहे हों। शहर हवा में चलते रहना, अंदेशों की चौखट पर रात गए तक उलझे रहना, बेमफहूम ख्यालों में। चार साल कबल Faris Ghazi के कत्ल के सात दिन बाद किसर कारदार के लिविंग रूम की ऊंची खिड़कियों से धूप छन कर आ रही थी। औरंगज़ेब कारदार बिगड़े तासुर खफा आंखों के साथ फ़ोन पे बात करके हटे और मोबाइल फेंकने के अंदाज से सोफे पे उछाला। टाई की नॉट ढीली की ज़ब्त करते हुए सोफे के आगे दो तीन चक्करों में टहले। दफातन हील की टिक टिक आती सुनाई दी और औरंगज़ेब ने पलट कर गमगीन निगाहों से देखा। राहदारी से जवाहरात चलती आ रही थी। बंद गले का सफ़ेद लंबा गाउन पहने, दुबली पतली स्मार्ट, जवान और खूबसूरत सी, यकीनन अभी कहीं से लौटी थी। कोने पे अटका पर्स मुस्कुराते हुए मेज़ पे रखा और करीब आई। Good evening. गाउन के गले पे लगे बटन को दो उंगलियों से छेड़ती वो मीठी मुस्कुराहट के साथ औरंगज़ेब को देख रही थी।
ये फारिस के भाई के कत्ल का क्या चक्कर है? पुलिस मेरे घर क्यों आ रही है?
वो सख्त नज़रों से उसे देखकर पूछने लगे, तुम्हारा मतलब है तुम्हारे भांजे के सौतेले भाई का क्या चक्कर है, और ये कि पुलिस तुम्हारे घर की एनेक्सी में क्यों चला रही है? ओ सॉरी, वो तो तुम कई साल पहले अपने भांजे को दे चुके हो।
जवाहरात।
वो बज़ाहिर देर से हो रहा है, मगर इस जारियत में मदाफाना से झलकती। बेफिक्र हो, कोई मसला नहीं है। कुछ लोग उसके भाई की खुदकुशी को कत्ल करार दे रहे हैं और उसका इल्ज़ाम फारिस पे लगा रहे हैं। ठीक है कि फारिस कत्ल के वक्त पार्टी में नहीं था। वो नरमी से कहती आगे आई, कॉर्नर में नस्ब एक्वेरियम तक आ रुकी, गर्दन झुकाकर उसमें झांका। और ठीक है कि वारिस का मोबाइल फारिस की कार से मिला है। दो उंगलियों से एक्वेरियम का शीशा बजाया, मछलियों में हलचल सी मची, जौहरात मुस्कुराई। और हाँ, वो रस्सी जिससे फारिस के हाथ पैर बांधे गए वो भी उसके पास से मिली है। और वो था भी फारिस का सौतेला भाई, मगर सीधी हुई स्टैंड में रखे जार से खुराक की मुट्ठी भरी और पानी के ऊपर खोल दी। सारे दाने पानी में गिर गए। मगर इस सब से क्या फ़र्क पड़ता है? तुम्हारे भांजे को गन्स जमा करने का शौक़ है, इस्तेमाल करने का थोड़ी है। यकीनन ये एक खुदकुशी होगी, ना कि कत्ल। वो दाना डालकर हाथ टिश्यू से साफ करती चमकती आंखों से मुस्कुराती उनके सामने आई। है ना? और गुस्से से खोलते औरंगज़ेब इससे पहले मज़ीद कुछ कहते वो उनको वहीं छोड़कर आगे बढ़ाई। तेज़ तेज़ चलती और राहदारी में आगे आई तो मुस्कुराहट इज़्तिराब में तब्दील हो गई। कंट्रोल रूम के दरवाजे को खोला तो अंदर मौजूद खावर और hashim दोनों चौंके। दरवाज़ा बंद करके hashim के सामने आ खड़ी हुई और सुलगती नज़रों से उसे घूरा। तुम्हारे बाप की कैंपेन डिस्टर्ब हो रही है इस सबसे और वो खुश नहीं है।
देख चुका हूँ।
hashim ने बेजारी से दीवार पर नस्ब स्क्रीन्स में से एक की जानिब इशारा किया, जहाँ लाउंज की सीसीटीवी कैमरा की फुटेज चल रही थी, बिना आवाज़ के वीडियो। बाकी स्क्रीन्स पे दूसरे मनाजिर थे। लाउंज के अलावा गेट, लॉन, बैरूनी बरामदा जैसे चंद मुकामात पे एक ही कैमरे नस्ब थे। मैं नहीं चाहती वो फारिस के साथ खड़ा हो जाए,
इसलिए जो करना है जल्दी करो। hashim संभाल लेगा, आप क्यों फिक्र करती हैं?
वो मुज़्तरिब सा ये कहकर आगे आया और खावर की कुर्सी के साथ झुककर लैपटॉप को देखने लगा, जिस पे खावर ठीक ठाक काम किए जा रहा था। आज तुम saadi और फारिस के साथ प्रोसिक्यूटर के पास गए थे, क्या कहा उसने?
उसे फारिस की बेगुनाही का यकीन है क्योंकि फारिस के पास कत्ल की वजह नहीं है।
तो तुम्हें hashim उसे कत्ल करवाने से पहले कोई वजह ढूंढ कर फारिस पे ये सब प्लांट करना चाहिए था। जवाहरात घुराई, वो तैश से उसकी तरफ मुड़ा।
मैं कॉरपोरेट लॉयर हूँ, किराए का कातिल नहीं, और मैंने कुछ भी प्लानिंग से नहीं किया था। आपको मालूम है ये गलती थी और मुझे उसको फिक्स करना है।
रुक कर उससे गुस्से से माँ को देखते हुए एक दो सांसें ली।
और ये सब इतने आराम से फिक्स नहीं होगा। सिर्फ फारिस नहीं, हावर भी कत्ल के वक्त पार्टी में नहीं था।
उसी पल दरवाज़ा रस्मी सी दस्तक के साथ खुला। hashim और जवाहरात करंट खाकर उस तरफ घूमे। हावर भी बेख्तियार कुर्सी से उठ खड़ा हुआ। ओह I am sorry, मैं अंकल ने बुलाया था तो। वो जरताशा थी, चौखट पे रुक कर वापस जाने लगी थी। आप लोग बिजी हैं, it's okay, मैं बाद में आ जाऊंगी। कदर तबस्सुम से मुआज़रत करते हुए एक कदम पीछे हटाया। बारी बारी सबके चेहरे देखे जो सफ़ेद पड़ गए थे।
नहीं, हम बस बात कर रहे थे।
hashim ने थूक निगला था, ज़बरदस्ती चेहरे पे मुस्कुराहट लाता आगे आया, मगर उड़ी रंगत और आंखों में आती परेशानी दबा नहीं पा रहा था। सॉरी, मैं ऐसे ही। वो ज़रा शर्मिंदा, ज़रा सोचती उलझती निगाहों से उनको देख रही थी। वो आपस में इतने उलझे हुए थे कि उसे आते स्क्रीन की फुटेज में नहीं देखा। उफ, कोई बात नहीं, हम एक ही ख़ानदान हैं। जवाहरात फीका सा मुस्कुराई अपनी जगह से वो एक इंच भी नहीं हिल पा रही थी। कहीं उससे कुछ सुन तो नहीं लिया। अंकल फारिस के बारे में पूछ रहे थे, वारिस भाई के केस की पेशरफ्त वगैरह। मैं यही आपसे पूछने आई थी, मुझे तो कोई कुछ बताता ही नहीं है। कहते हुए उससे तिरछी नज़र हावर पे डाली जो बिल्कुल दम साधे खड़ा था। साउंड प्रूफ दरवाजे को खोलते वक्त आखिरी फिक्रा कान में पड़ा था। सिर्फ फारिस नहीं, हावर भी उस वक्त पार्टी में नहीं था।
<clears throat>
hashim खनकार कर गला साफ करता बाहर आया। जरताशा भी चौखट से हटकर आदारी में आ खड़ी हुई। hashim ने बात शुरू करने से कल ज़रा एहतियात से उसे देखा। वो चौबीस पच्चीस बरस की खुश शक्ल, स्याह आंखों और स्टेप में कटे बालों वाली लड़की थी। इस वक्त अबरू ज़रा उलझन से सुकेड़ कर उसे देख रही थी।
हम सबको पता है फारिस बेगुनाह है। उसकी गाड़ी से कुछ मिलने से कुछ साबित नहीं होता जरताशा।
वो काफ़ी संभल कर उसकी आंखों में देख कर कह रहा था।
रही बात प्रोसिक्यूटर की, तो वो ख्वामख्वाह फारिस पे शक कर रही है और उसको बार बार सवाल जवाब के लिए अपने पास बुला रही है। प्रोसिक्यूटर जुमर you know, saadi की फुप्पो, अभी दोपहर को भी फारिस वहीं था।
जरताशा की उलझन मदम हुई, उसकी जगह नागवारी से उभरी। वो फारिस पर शक कर रही हैं।
उसने फारिस को कहा है कि वो उसे अपनी अहले लड़की से मिलवाए। उसको फारिस की बेगुनाही का सबूत चाहिए। अब मालूम नहीं कितने दिन वो बेचारा उसके ऑफिस के चक्कर लगाता रहेगा, मगर जुमर को कौन समझाए।
तो जब तक उसको यकीन नहीं आएगा वो फारिस को अपने पास बुलवाती रहेगी। वो तेज़ी से उसे देखती बोली।
ओ कम ऑन।
hashim ने बेपरवाही से सर झटका।
रोज़ के चंद घंटे उसके साथ गुजार लेने से उनके दरमियान कोई पुरानी बात फिर से नहीं शुरू हो जाएगी। भरोसा करो अपने शोहर पर।
और hashim के लिए अल्फाज ताश के पत्ते थे। आगे पीछे उलट पुलट करके उनको तरतीब दिया, मर्ज़ी के सामने लाया, मर्ज़ी की छुपा गया और मर्ज़ी का मतलब निकाल लिया। सरताशा लब भेजे सबसे वापस उड़ गई। वो फ़ौरन उसके पीछे आया।
सुनो, तुम्हें भी फारिस पे शक है? बेशक वो पार्टी में उस वक्त नहीं था, मगर
वो दोनों साथ साथ राहदारी में चल रहे थे जब hashim ने पत्ते फिर से सजाए, मगर वो तेज़ी से उसकी तरफ घूमी। सिर्फ फारिस क्यों? हावर भी तो पार्टी में नहीं था, फिर पुलिस सिर्फ फारिस के पीछे क्यों आ रही है? उसने जो सुना था उगल दिया, मगर hashim तैयार था और बसाए हैरत से सर बात में हिलाया।
वाकई अजीब बात है। मैं अभी अम्मी से यही कह रहा था कि हावर भी उस वक्त नहीं था और भी कुछ लोग नहीं थे, मगर
और कौन? उसने उसी तेज़ी से बात काटी।
यही हमारे कुछ दोस्त, मगर मेरी पार्टी कोई ऐसा पैमाना तो नहीं है जो उसमें नहीं होगा वही कातिल है, लिहाजा उसी पे शक किया जाए। You know what, ये फारिस पे शक, प्रोसिक्यूटर की उससे तफ्तीश, ये सब जानबूझ के किया जा रहा है।
मुझे नहीं पता। वो उलझती हुई बाहर निकल गई। hashim खड़ा उसे जाते देखता रहा। वो वापस आया तो दम साधे खड़ी जुहारा तब तक नहीं बोली जब तक उससे दरवाज़ा बंद करके लॉक न कर दिया। फिर गहरी सांस लेकर उन दोनों की तरफ घूमा।
उसने कोई नुकसान पहुंचाने वाली बात नहीं सुनी।
मेरे असाब जवाब दे रहे हैं hashim. जुहारा चीख पड़ी।
इस सब को ख़त्म करो, फारिस पे सब इल्ज़ाम साबित करवाओ, उसे जेल भिजवाओ ताकि मैं सुकून की नींद सो सकूं। जानता हूँ।
वो संजीदगी से कहता हावर के लैपटॉप तक आया और सवालिया नज़रों से उसे देखा।
कहाँ तक पहुँचा काम? हो गया सर।
वो ताबदारी से स्क्रीन पे उसे कुछ दिखाने लगा। जुहारा सामने खड़ी थी, फिक्रमंद उलझी हुई सी उनको देखने लगी।
तुम लोग क्या प्लान कर रहे हो?
बाहर लॉन में सरताशा सीने पे बाजू लपेटे सर झुकाए किसी अजीब कश्मकश में चलती जा रही थी। दफातन आवाज़ों पे वो रुकी, गर्दन घुमा कर देखा। लॉन के किनारे मसनूई आबशार थी, वो इस वक्त बंद थी। उसके स्टेप्स पे शहरीन बैठी थी, टॉप्स के साथ सुर्ख काफ्तान नुमा शर्ट पहने वो चिंगम चुबाती सर झुकाए मोबाइल पे बटन दबा रही थी। सरताशा ने लम्हे भर को कुछ सोचकर उसकी शर्ट, गर्दन की माला, कलाई का कड़ा और वाह, ये लॉन्ग शूज़ ये किस किस ब्रांड के होंगे? मगर फिर उसे सर झटका और आगे की तरफ आई। शहरीन शहरीन ने चौंक कर सर उठाया, फिर आंखें सकोड़ कर उसे देखते चेहरे पे सामने को आए सुनहरी बाल पीछे हटाए। हेलो सरताशा, वो करोफर से मुस्कुराई। क्या तुम मुझे सोने की बर्थडे पार्टी की वीडियो दे सकती हो? मुझे अपनी कज़न्स को तुम्हारी साड़ी दिखानी है। एक्स्ट्रा कॉपी होगी ना तुम्हारे पास? श्योर, हावर ने बहुत सी सीरीज़ दी थी मुझे। मैं मेरी एनजीओ के हाथ भिजवाती हूँ। तफाखराना शान उचकाए सरताशा नरमी से thanks करके आगे बढ़ गई। चलने ही को है एक समूह अभी।
रक्स फरमा है रूह बर्बादी।
तुम एक तीर से कितने शिकार करना चाह रहे हो hashim? अगर कुछ गलत हो गया तो? फिर से सुन लें प्लान, कुछ गलत नहीं होगा। हम जुमर में फायरिंग करेंगे, गन फारिस की इस्तेमाल होगी। होटल के जिस कमरे से गोली चलेगी वो भी उसी के नाम पे होगा। गन पे फारिस के फिंगरप्रिंट्स भी मिलेंगे।
और अगर वो मर गई तो? जवाहरात को होल उठ रहे थे।
उसको नहीं मारना हमने मम्मी, वो बज़ाहिर फारिस से तफ्तीश कर रही है, उस पर शक कर रही है। ऐसे में जुमर को ये हमला एक मुजरिम को खुद को छुपाने का हरबा लगेगा। वो यही समझेगी कि गिरफ्तारी के खौफ से फारिस ने ये सब किया है।
और अगर उसने इसे फारिस के खिलाफ साजिश समझा तो?
हम्म।
hashim पहली दफ़ा खुलकर मुस्कुराया और खावर को देखा, वो भी मुस्कुराया। जवाहरात ने बारी बारी दोनों को देखा।
क्या मैं कुछ मिस कर रही हूँ? जुमर कभी भी नहीं समझेगी कि ये फारिस के खिलाफ साजिश है। वो फारिस को ही कसूरवार समझेगी, क्योंकि ये बात उसे फारिस खुद कहेगा।
ओके, और फारिस उसे ये बात क्यों कहेगा? जवाहरात अब ज़रा उकताने लगी थी।
वो इस तरह मम्मी कि हम फारिस की तरफ से जुमर को यही बात कहलवाएंगे।
हरगिज़ नहीं hashim. जवाहरात ने खौफ से सर झटका।
जुमर को आज भी फारिस की बेगुनाही का यकीन है, कल भी होगा। हम उसको फारिस की तरफ से कॉल करेंगे।
कहते हुए hashim ने खावर की तरफ इशारा किया। खावर ने लैपटॉप स्क्रीन जवाहरात के सामने की। वो मुश्तबा नज़रों से उसे देखती करीब आई।
क्या तुम दोनों वजाहत करना पसंद करोगे?
खावर ने सर को इस बात में हिलाया और स्क्रीन को देखते हुए मुअद्दब अंदाज में समझाने लगा।
मैंने इस सॉफ्टवेयर को फारिस की तमाम रिकॉर्डिंग्स डाल दी हैं जो मेरे पास है। हम पिछले एक हफ्ते से उसका फ़ोन टैप कर रहे थे। अब देखिए।
जवाहरात बदस्तूर मशकूक से उसे देखी गई।
मैं जो भी टाइप करूँगा वो फारिस की आवाज़ में उभर कर सामने आएगा। हम फारिस के फ़ोन से प्रोसिक्यूटर को कॉल करेंगे और हमारा कहा हुआ स्क्रिप्ट उसकी आवाज़ में पढ़ा जाएगा। वो यही समझेगी ये फारिस है और उस पर हमला करने से पहले उसके सामने एतराफ़ जुर्म करके अपने ज़मीर की आखिरी चुभन निकाल रहा है और उसको ख़त्म करके आखिरी सबूत भी मिटाना चाहता है। लेकिन चूंकि वो ज़िंदा बच जाएगी इसलिए वो उसी कॉल को फारिस के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करेगी। ऑफ कोर्स जुमर के पास ये रिकॉर्डिंग नहीं होगी, लेकिन उसको फारिस के अल्फाज सारी ज़िंदगी याद रहेंगे। इस बुनियाद पे वो उसे जेल भी भिजवाएगी और वो उसके ख़िलाफ़ सबसे बड़ी गवाह होगी। हमें कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। वो दोनों एक दूसरे के सबसे बड़े दुश्मन बन जाएंगे।
जवाहरात कदरे अजनबी से दोनों के चेहरे देखने लगी। लब दांतों से काटते हुए वो काफ़ी मुतफ़िक्र नज़र आ रही थी।
hashim, अगर कुछ गलत हो गया, अगर जुमर हमारी चाल में ना आई, अगर उसने इस सब को एक सोचा समझा प्लान समझा तो? तो फिर हमारी किस्मत का फैसला उसी के हाथ में होगा।
मगर मैं अपने ख़ानदान के लिए अच्छी उम्मीद रखना चाहता हूँ।
वो शाने उचकाकर सपाट सा नजर आने लगा। जवाहरात ने बादिक्कत मुस्कुरा कर सर हिलाया, मगर वो अभी भी खुश नहीं थी। आंखों में शदीद इज़्तिराब था। फिर यकायक किसी ख्याल के तहत उससे चौंक कर hashim को देखा।
लेकिन एक बात मेरी समझ में नहीं आई, अगर फारिस ने वाकई फारिस का कत्ल किया है और वो ज़ुमर के सामने अपनी कॉल में एतराफ़ जुर्म भी कर लेगा तो भी वजह कत्ल क्या होगी? कम अज़ कम इस सारे प्लान में मुझे वजह कत्ल नज़र नहीं आ रही।
hashim के तासुरात कदरे सख्त हो गए, उसकी आंखें सुकड़ गईं और उनमें एक अजीब सा जज्बा हलकोरे लेने लगा। उससे गर्दन मोड़कर दरवाजे की तरफ देखा, जहाँ से अभी अभी सरताशा वापस गई थी, और फिर दोबारा माँ की तरफ रुख फेरा। जब वो बोला तो उसकी आवाज़ में ज़ख्मी पन सा था।
वजह कत्ल सामने है और मैं उसको इस सब में फिट कर लूँगा। भरोसा रखें, hashim हर चीज़ संभाल लेगा।
जवाहरात बस उसको देख कर रह गई थी। उससे सोचा कि वो hashim से पूछे कि वो वजह कत्ल क्या बना रहा है, लेकिन फिर उससे पूछा नहीं गया। दिल पर पड़े बोझ बढ़ते जा रहे थे। वो बेदिली से उठकर वहाँ से आ गई। बाहर आई तो औरंगज़ेब लाउंज में बैठे थे। उनके सामने जवाहरात ने चेहरे पे मसनूई मुस्कुराहट वैसे ही सजा ली। वो बड़ी तमकनत से आकर बड़े सोफे पर बैठ गई, टांग पे टांग रखी, बाजू सोफे के हत्ते पे जमाया और मुस्कुरा कर उन्हें देखने लगी। उनके तने तासुरात मज़ीद तन गए। कदरे मदाफ़ाना से जारियत से वो उसको देख कर बोले,
hashim से कहो जल्द अज जल्द ये मामला ख़त्म करे। मैं इस वक्त इस तरह का कोई स्कैंडल अफोर्ड नहीं कर सकता।
जवाहरात ने मुस्कुरा कर अस्वाद में सर को हम दिया। कम अज़ कम इस मामले में वो दोनों मुत्तफ़िक थे। रस्से दयारे दिल के भी कितने अजीब थे। सब राह रो थे, कोई यहाँ रहनुमा ना था। इनेक्सी के बाहर शाम गहरी हो रही थी। बलाई मंजिल के मास्टर बेडरूम में बेड के किनारे बैठी सरताशा के चेहरे पे सोचों का जाल था। वह हथेली थोड़ी पे गिराए उंगली पे सामने की लट लपेटती दूर किसी गैर नुक्ते को देख रही थी। बाथरूम से पानी गिरने की आवाज़ आ रही थी। कभी कभार वो गर्दन मोड़कर उस तरफ देखती, फिर दोबारा से हला में देखने लगती। उसका ज़हन मुनक़सिम था। hashim से की गई बातें, ज़ुमर का जिक्र, फ़ारिस की गैर मौजूदगी, सब कुछ उसे बहुत उलझा रहा था। अगर हावर का पार्टी में मौजूद ना होना इतना अहम नहीं था तो फिर hashim ने बतौर ख़ास इस बात का जिक्र क्यों किया? फिर उसको आते देखकर उनके चेहरे इतने फ़क क्यों हो गए थे? ज़रताशा के पास बहुत से सवाल थे, जवाब एक का भी नहीं था। दफ़ातन फ़ोन की घंटी बजी। वो बेजारी से उठी और घूमकर साइड टेबल तक आई। फ़ारिस का मोबाइल बज रहा था और ऊपर लिखा था, मैडम ज़ुमर। ज़रताशा के लब भींच गए, आंखों में अजीब सी नागवारी उभरी। चंद लम्हे वो फ़ोन को देखती रही, फिर झट से उठाया, ज़ोर से बटन प्रेस करके कान से लगाया।
जी फरमाइए। मैं डिस्ट्रिक्ट प्रोसिक्यूटर zumar yousuf बात कर रही हूँ।
ज़ुमर कहती हुई ज़रा झिझकी, मुझे फ़ारिस से बात करनी है।
मैं फ़ारिस की बीवी बोल रही हूँ, आपको फ़ारिस से क्या बात करनी है?
ज़रताशा का लहजा खुश्क और सर्द था। ज़ुमर लम्हे भर के लिए चुप हो गई।
कैसी हैं आप? जुमर ने गुफ्तगू शुरू करने की कोशिश की। फ़िलहाल तो ठीक हूँ, लेकिन जिस तरह आप मेरे शोहर के साथ बिहेव कर रही हैं, मुझे नहीं लगता कि अगली दफ़ा हम इतनी ही खुशगवारी से बात कर सकेंगे। लाइन पे चंद लम्हे की खामोशी छाई रही, फिर जुमर की आवाज़ उभरी तो उसमें गहरा ताज्जुब था। सॉरी, मैं आपकी बात समझी नहीं। हालांकि आपको समझना चाहिए था कि मेरा शोहर बेगुनाह है, फिर भी जिस तरह आप मेरे शोहर को बार बार मुजरिम साबित करने पे तुली हैं, इस सब से तो मुझे यही लगता है कि आप उससे कोई पुराना बदला उतार रही हैं। आखिर मेरे शोहर ने आपका क्या बिगाड़ा है? वो बामुश्किल गुस्सा ज़ब्त करके कही जा रही थी। इतने दिनों का अंदर उबलता लावा किसी न किसी तरह फटना ही था। दूसरी जानिब जुमर अजनबी और हैरत से फ़ोन को देख रही थी। फिर उसके तासुरात कुछ सख्त हो गए, आवाज़ सपाट हो गई। मैं बिल्कुल भी नहीं समझ पा रही आप किस तरफ इशारा कर रही हैं। मैं सिर्फ़ और सिर्फ फ़ारिस और saadi की मदद करना चाहती हूँ। बहरहाल जब फ़ारिस मुझसे बात करने के लिए फ़ारिग हो जाए तो उन्हें बता दीजिएगा कि उन्होंने कल मुझे अपनी अहले भाई से मिलवाना है। और हाँ, उनसे कहिएगा अगली कॉल वो ही मुझे करेंगे, क्योंकि मेरे पास फ़िलहाल करने को और बहुत से काम पड़े हैं। खटक से फ़ोन बंद हो गया। ज़रताशा तेज से फ़ोन को देख कर रह गई, फिर ज़ोर से वापस फेंका। बाथरूम का दरवाज़ा खुला तो वो चौंक कर मुड़ी। फ़ारिस बाहर निकल रहा था। तौलिए से गीले बाल रगड़ता उसकी आंखों और चेहरे पे शदीद इज़्तिराब सा था। यकीन उसने ये गुफ्तगू नहीं सुनी थी। वो करीब आया तो ज़रताशा ने बामुश्किल चेहरे के तासुरात नॉर्मल किए, हल्का सा मुस्कुराई। मैडम प्रोसिक्यूटर का फ़ोन आया था, वो चाहती हैं आप उन्हें कॉल बैक कर लें। फ़ारिस ने ज़रा चौंक कर उसे देखा, आंखें सुखेड़ कर उसके तासुरात पे गौर किया।
और क्या कह रही थी?
कुछ खास नहीं। वो घूम कर बेड के दूसरी तरफ चली गई और ब्रश उठाकर बालों में ऊपर से नीचे फेरने लगी। अलबत्ता चेहरे पे हल्की सी घबराहट थी। दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। फ़ारिस जैसे आदमी को धोखा देना कम अज़ कम ज़रताशा के लिए इतना आसान नहीं था। वो रुख फेर कर बैठी आईने में उसको देखती रही। फ़ारिस अब फ़ोन मिलाकर उसे कान से लगा रहा था, फिर पलट कर वो दरवाजे से मुलहका बैल्कनी में जा खड़ा हुआ। ज़रताशा की समातें वहीं लगी थीं। बालों में हेयर ब्रश फेरता हाथ रुक गया।
जी अस्सलाम वालेकुम मैडम, कैसी हैं आप? आपका फ़ोन आया था।
उसे फ़ारिस की आवाज़ सुनाई दे रही थी। वह हेयर ब्रश रख कर दबे कदमों उठी और चौखट में जा खड़ी हुई। फ़ारिस की उसकी तरफ पुश्त थी। सामने लॉन नज़र आता था और उसके पार hashim के कमरे की बैल्कनी। hashim का कमरा हमेशा ही ऊंचाई पे होता था और उनका कमरा नशीब में। ये फ़र्क ज़रताशा को आज पहले से ज़्यादा महसूस हुआ था।
जी श्योर मैम, मैं कल आपको उससे मिलवा दूंगा। टाइम और जगह मैं आपको टेक्स्ट कर देता हूँ। ओके,
फ़ारिस शायद कुछ और भी कहना चाहता था, मगर दूसरी जानिब से गालिबन खुश लहजे में की गई बात काट दी गई थी। तभी वो खामोश हो गया और फिर फ़ोन बंद कर दिया। जब वो पलटा तो सरताशा को वहीं खड़ा पाया। क्या कह रही थी? उसे बज़ाहिर अनजान से बनकर पूछा। दिल अलबत्ता ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। फ़ारिस फ़ोन बंद करता आगे आया, ज़रा से कंधे उचकाए। खुद भी कुछ उलझा हुआ सा था।
कल मुझे उन्हें अपनी एली भाई से मिलवाना है, उसका बता रहा था।
फिर खामोश हो गया, जैसे उसे भी ज़ुमर के खुश जवाब पे पहले से ज़्यादा हैरत हुई थी या फिर शायद उससे बुरा लगा था। क्या वाकई ज़ुमर उसको मुजरिम समझ रही थी? क्या आपको ये लगता है कि डीए आपको मुजरिम समझती हैं? सरताशा ज़रा की ज़रा एहतियात से उसका चेहरा देखती करीब आई। वो जो बेड के किनारे बैठ गया था, चौंक कर सर उठाकर उसे देखा। चेहरे के तासुरात ज़रा नरम पड़े। आखिर वो उसकी बीवी थी, उसकी सोच पढ़ सकती थी। उससे मुबहिम सा इस बात में सर हिलाया।
शायद।
ज़रताशा को ज़रा तक़वियत मिली। गर्दन उठाकर पहले से ज़्यादा एतमाद से वो करीब आई। उसके कंधे पर नरमी से हाथ रखा। ज़ुमर जो भी कहे, मैं जानती हूँ आपने कुछ नहीं किया और मैं जानती हूँ कि आप मुजरिम नहीं हैं। यकीनन कोई इसमें आपको फंसा रहा है। फ़ारिस के तासुरात की नरमी बढ़ती गई। उससे हल्का सा मुस्कुरा कर सर को खम दिया। ऐसी मुस्कुराहट जिसमें सोगवारियत भी थी और ज़ख्मीपन भी।
थैंक यू ज़रताशा, तुम्हारी सपोर्ट मेरे लिए बहुत मायने रखती है।
वो भी जवाबन मुस्कुरा दी। अलबत्ता वो पहले से ज़्यादा मुज़्तरिब थी। उसको क्या चीज़ तंग कर रही थी? hashim का एक बेमानी बेसबब सा जुमला। क्या बस यही सरताशा को तंग कर रहा था? उसे सर झटकना चाहा मगर सोचों को झटकना इतना आसान ना था। ड्रेसिंग टेबल की दराज में मैरी अंजू के हाथ भिजवाई की वीडियो सीडी रखी थी, जो कि शेरीन ने भिजवाई थी। इससे हावर को पता नहीं चल सका और ना ही hashim को। उससे सोचा कि वो कल देखेगी। हाँ, कल। लम्हों से अब मामला क्या हो, दिल पे अब कुछ गुजर रहा भी नहीं। जिस वक्त ज़ुमर ने फ़ारिस का फ़ोन बंद किया, वो घर में दाखिल हो रही थी। उसके चेहरे पर अजीब सी बेज़ारी और कदरे नागवारी थी। मोबाइल पर्स में रखते हुए वो मुंह में कुछ बड़बड़ाई, जैसे वो उस सारे खड़ाक से तंग आ रही थी। मगर saadi, सिर्फ saadi के लिए उसे ये सब कुछ अरसे मज़ीद बर्दाश्त करना था। पता नहीं शादी के बाद क्या होगा। उफ़। मेन डोर खोलकर वो राहदारी में आई, फिर ड्राइंग रूम के करीब से गुजरती वो ठहरी। जालीदार पर्दे के पार मेहमानों की बातें और चेहरे दिखाई दे रहे थे। ज़रा ओट में होकर उसने देखा, यहाँ से सिर्फ सामने सोफे पर बैठा हमाद दिखाई दे रहा था। खुश शक्ल सा नौजवान जिसकी आंखों पर ग्लासेस थे, मगर इस वक्त वो कदरे गैर मुतमईन सी सूरत हाल में बैठा था।
बाकी उसकी वालदा का चेहरा तो यहाँ से दिखाई नहीं दे रहा था, मगर उनकी आवाज़ वो बहरहाल सुन सकती थी। वो बड़े अब्बा से कह रही थी,
हमें बाखूबी एहसास है कि आपके ख़ानदान की बहुत करीबी वफ़ात हुई है, लेकिन आप भी ख्याल कीजिए कि हमारे कार्ड्स बट चुके हैं, हमारे सारे मेहमान आ चुके हैं, कितने ही लोगों ने बाहर से आना था, वो छुट्टी लेकर आए हैं, वो इस ज़्यादा और ठहर भी नहीं सकते, ऐसे में हम भी मजबूर हैं।
मैं बिल्कुल समझ सकता हूँ आपकी सारी बात। मैं आपको शादी के आगे करने का भी नहीं कह रहा। शादी उसी दिन होगी जो कार्ड्स पे लिखा है। मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि हम इस शादी को कदरे सादगी से भी कर सकते हैं, बजाय बेहद धूमधाम के।
हमारा एक ही बेटा है, क्या हमें कोई हक नहीं है कि हम अपने तमाम अरमान उस पर पूरे कर सकें? आप जानते हैं वो तीन बहनों का इकलौता भाई है, इसमें सबकी खुशी शामिल है।
वो सब ठीक है, आप वलीमे पर अपने तमाम अरमान पूरे कर लीजिएगा, लेकिन सिर्फ अपनी तरफ के फंक्शंस हम सादगी से सर अंजाम देना चाहते हैं। ये डेथ हमारे ख़ानदान के लिए एक बहुत बड़ा धचका है। मैं नहीं चाहता हमारे किसी भी अमल से मेरी बहू और पोते अपसेट हों।
बड़े अब्बा बहुत मतानत और बारोब लहजे में उनको अपना मुद्दा समझाने की कोशिश कर रहे थे। ये कोई लाहासिल सी बहस थी जो ज़ुमर को मज़ीद बेज़ार कर रही थी। दफ़ातन बेहद तकल्लुफ़ में बैठे हमाद की नज़र उस पर पड़ी तो बादिक्कत मुस्कुराया। ज़ुमर भी उतनी ही दिक्कत से मुस्कुराई, सर को हम दिया और पलट कर अंदर चली गई। हमाद से उसका ताल्लुक़ बस इतना ही था। बज़ाहिर रही पसंदीदगी की बात तो अपने जैसी बहुत सी लड़कियों की तरह मंगनी, निकाह, शादी जैसे लाइसेंस के बाद उसको पसंदीदगी का इख्तियार तो मिल ही चुका था। अच्छा था वो, उसको पसंद भी था और शादी के हवाले से उम्मीदें भी बहुत थीं। लेकिन Faris Ghazi कत्ल, ये एक वाक़या हर चीज़ को बदल रहा था। कमरे में आकर उससे मोबाइल खोला, फ़ारिस की अभी अभी अटेंड की हुई कॉल रिकॉर्ड देखा। सरताशा की बातें ज़हन में दोबारा से गूंजी। चेहरे पे आई हुई तल्खी मज़ीद बढ़ गई। बेदिली से उसने फ़ोन परे रखा। तभी वो दोबारा से बजने लगा। ज़ुमर ने कॉल उठा ली। ये ऑफिस से थी। अच्छा, हम्म, ठीक है, मैं समझ गई। मुझे मालूम है कि Faris Ghazi का बॉस इस तरह अपनी क्लासिफाइड फाइल्स नहीं देगा। कल पेशी की तैयारी करो, हम कोर्ट से ऑर्डर लेंगे उनकी फाइल्स खुलवाने के लिए। आखिर हमने उनको भी तो शामिल तफ्तीश रखना है। अगर Faris Ghazi ठीक कह रहा है कि murder का ताल्लुक उस केस से है जिसकी तफ्तीश मकतूल कर रहा था, तो हमें कोर्ट से ऑर्डर्स लाजमी लेना है। समझ गए? ओके। फ़ोन बंद करके ज़ुमर ने पहले से ज़्यादा बेदिली से उसे बेड पर फेंका और कनपटी दोनों उंगलियों से मसलती सर हाथों में गिराकर वहीं बैठी रही। ये और बात के बाजी उसी के हाथ रही, वगरना फ़र्क तो ले देकर एक चाल का था। वो सुबह पहले से ज़्यादा ताफ़ुन ज़दा थी। हब्स, घुटन और फ़िज़ा में छाई हुई अजीब सी सड़न
ऐसे जैसे दूर कहीं ज़ेर ज़मीन कोई चीज़ चल रही हो, भुन रही हो, कोई नादीदा शय। ये वो जगह थी जहाँ उसे फ़ारिस के अहले से मिलना था। वक्त करीब था। दोबारा से होटल का नाम ज़हन नशीन करने के लिए उसने मैसेज खोला ही था कि मोबाइल बजा। फ़ारिस का नंबर आ रहा था। उससे कार का दरवाज़ा खोलते हुए फ़ोन कान से लगाया। मैं फ़ारिस निकलने ही वाली।
चेंज ऑफ प्लान, होटल नहीं, उसके सामने रेस्टोरेंट है, वहाँ आ जाइए जुमर। मैं तफसीलात एसएमएस कर रहा हूँ।
और फ़ोन बंद। ज़ुमर के अब्रू ताज्जुब से भींचे। वो फ़ारिस ही था, मगर उसका अंदाज़ कुछ अजीब सा था, मुख्तलिफ सा। ऐसा नहीं था कि उससे कभी इस तरह दो टोक बात नहीं की थी, मगर ऐसा भी नहीं था कि ज़ुमर की बात सुने बगैर फ़ोन काट दिया हो। उसे कुछ नागवार गुजरा। शायद कल उसके खुश्क और मुख्तसर अंदाज से गुफ्तगू की वजह से उससे इस तरह बात की हो। खैर, सर झटक कर उससे कार स्टार्ट की और मिरर में अपना चेहरा देखा। भूरी आंखों में संजीदगी थी और नाक की लौंग चमक रही थी। घुंघराले बाल जूड़े में बंधे थे। वो हर रोज़ की तरह आज भी ताज़ा दम नज़र आ रही थी। hashim अपने ऑफिस में पावर चेयर पे टेक लगाए बैठा था। कोट कुर्सी की पुश्त पे फैला था। कफ मोड़ रखे थे। बिल्कुल थके थके खून से नुचड़े चेहरे के साथ वो मेज़ पर खुले लैपटॉप को देख रहा था। हावर से राब्ता मुसलसल जुड़ा था। वो फ़ारिस और ज़ुमर की कॉल सुन सकता था। आंखों में अलबत्ता नाखुशी थी। जब कॉल ख़त्म हुई तो वो आगे को झुका और माइक में बोला,
ये फ़ारिस का लहजा बिल्कुल नहीं था, वो पहचान जाएगी। सर, ये करीब तरीन है, इससे ज़्यादा मुशाबहत मुमकिन नहीं। हम आवाज़ कॉपी कर सकते हैं, लहजा नहीं। आप जानते हैं हर आवाज़ का एक मुख्तलिफ वॉइस प्रिंट होता है, इसीलिए मैं इन रिकॉर्डिंग्स को दो टोक रख रहा हूँ ताकि वो लहजे पे गौर ना कर सके।
वो अपने काम का माहिर था, मगर hashim बेहद चिड़चिड़ा हो रहा था।
अगर कोई गड़बड़ हुई तो मैं तुम्हें अपने हाथों से शूट कर दूंगा हावर।
वो सख्त बदमज़ा और मुज़्तरब होकर मुट्ठी भींचा वापस पीछे हुआ। उसकी आंखों में अजीब सा कर्ब था, गुस्सा था, गिल्ट था। hashim के पास इस वक्त हर चीज़ थी सवाए सुकून के। होटल के कमरे में खावर खिड़की के साथ बैठा था। पर्दा हटाकर गन स्टैंड पर खड़ी थी। उससे बारीक दस्ताने पहन रखे थे, जिनकी उंगलियों के पोरों की जगह बारीक प्लास्टिक चिपका था। उस प्लास्टिक पर फ़ारिस के फिंगरप्रिंट से वो जहाँ जहाँ हाथ लगाता वहाँ फ़ारिस के निशान लगते जाते, जो बाद में पुलिस तलाश कर लेगी। बहुत एहतियात से वो गन को स्टैंड से फिक्स कर रहा था, इतनी एहतियात से कि उस पर मौजूद फ़ारिस के असल फिंगरप्रिंट्स ख़राब ना हो। ये गन उससे फ़ारिस के घर की बेसमेंट से उठाई थी। गन सेट करके उससे नाल में से देखा, निशाना बांधा। दूर नीचे बने रेस्टोरेंट की शीशे की दीवार सामने थी। वहाँ पर कॉर्नर में एक टेबल देखा।
हर चीज़ प्लान के मुताबिक जा रही थी। वो मुड़ा, लैपटॉप पर चंद कीज़ दबाई, कॉल जाने लगी। ज़रताशा एनेक्सी के बरामदे में कुर्सी पर बैठी उदासी से सामने खड़े बुलंदो बाला महल की अब को देख रही थी। वहाँ पर hashim की बैल्कनी थी और नीचे शहरीन अपनी दो साल बेटी सोनिया की उंगली पकड़े उससे बातें कर रही थी। किसी बात पर हल्का सा हंसी घास पर चल रही थी। शहरीन ने टाइट्स पर ढीली सी डिज़ाइनर शर्ट पहन रखी थी, जिसे कंधों से आस्तीन नीचे तक लटकती थी। गर्दन में पत्थरों की लंबी सी माला, सब ब्रांडेड था। वो जानती थी कि सब कितना कीमती होगा। फारिस की तीन महीने की तनख्वाह से भी कई गुना ज़्यादा कीमती, मगर नहीं, वो चाहता तो बहुत कुछ अफोर्ड कर सकता था। अगर वो ब्लैक में खरीदी गई सात आठ लाख की गन खरीद सकता है तो उसको पार्टी के लिए दो लाख की साड़ी भी दिला सकता था, मगर नहीं। ज़रताशा रियासियत से देखती रही। दफ़ातन दूर खड़ी शहरीन ने उसे देखा। सूरज की रोशनी के बायस माथे पे हाथ का छज्जा बनाकर आंखों की पुतलियाँ सुकेड़ कर देखा, फिर हाथ हिलाया, मुस्कुरा कर तफक्कुर से, तमस्सुर से। ज़रताशा फीका सा मुस्कुराई और हाथ हिलाया। शहरीन आगे बढ़ गई। वो ऊंचाई पर थी, यहाँ से ढलान आ जाती। ज़रताशा ऊपर देखती रही। वो ऊपर देखने की आदी थी। फिर वो बेदिली से उठी, सामने रखा लैपटॉप और वीडियो सीडी उठाकर अंदर ले आई। सारी वीडियो वो देख चुकी थी। और जो अमूमन hashim के आगे पीछे कहीं ना कहीं नज़र आ जाता था, इधर दरमियान में एक लम्हे दौरानी के वो गायब था, मगर गायब तो फारिस भी था। इससे कुछ साबित नहीं होता था और वो हावर को ज़्यादा देख भी नहीं रही थी। जिस मंजर में जुमर होती, कम अज़ कम उसमें वो किसी और को ना देखती। तभी मोबाइल बजा, उससे देखा गैर शनासा नंबर था। बुरे दिल से उठाया। जी।
मैं एक रेस्टोरेंट का एड्रेस एसएमएस कर रहा हूँ, जहाँ पे इस वक्त आपके शोहर डिस्ट्रिक्ट प्रोसिक्यूटर जुमर साहिबा के साथ लंच कर रहे हैं। अगर आपको यकीन नहीं आता तो खुद आकर देख लें।
गैर शनासा आवाज़ में कहकर फ़ोन बंद कर दिया गया था। वो है है करती रह गई। पहले तो कुछ समझ ही ना आया और फिर समझ आने पर वो तेज़ी से उठी। चेहरे पे शदीद किस्म का तैश, गुस्सा और उलझन सी बिखर गई। फारिस उससे मिलना ही था, ये तो वो जानती थी, लेकिन किसी रेस्टोरेंट में लंच, ये दो लफ्ज़ उसको बुरी तरह खुब गए थे। और वो ज़रताशा थी जिसे हकीकत जाननी थी। उसको अपने दिल में मौजूद शक के कीड़े को निकालने के लिए कुछ तो करना था। उसने मोबाइल उठाया और फारिस को कॉल मिलाई। एक घंटी बजी, फिर दूसरी। उससे फ़ोन उठा लिया।
हाँ ज़रताशा बोलो।
आप किधर हैं? कदरे हिचकिचाहट से उससे पूछा। साथ में उससे खुद पर अफसोस होने लगा। वो कैसे किसी अजनबी की कॉल पे इतबार कर सकती थी?
मैं काम से आया हुआ हूँ बाहर, कोई काम है?
नहीं, बस मैं आपका पता करना चाह रही थी।
आज आपने प्रोसिक्यूटर से मिलवाना था उस लड़की को, वो सब हो गया है ऐसे?
हाँ, मगर मैडम अभी तक नहीं आई। मैं और हनीन अलीशा के कमरे में उनका इंतज़ार कर रहे हैं।
होटल में यानी कि उसकी बात ख़त्म भी नहीं हुई थी कि फारिस ने बाय कहकर फ़ोन बंद कर दिया। वो एकदम कुलस कर रह गई। फिर मोबाइल रखकर एक नए इरादे से उठी। होटल के कमरे में हावर तैयार बैठा था। उसकी नज़रें घड़ी की सुइयों पे थीं। अपने टारगेट के इंतज़ार में वो लम्हे गिन रहा था। लैपटॉप पे hashim से राब्ता फ़िलहाल खामोश था। ये नहीं था कि hashim दूसरी जानिब मौजूद नहीं था। hashim बस चुप था, बिल्कुल चुप। वो दोनों मुंतज़िर थे किसकी की ज़िंदगी की तहरीर लिखने के लिए। हावर के होटल के कमरे से मुलहका कमरे में अलीशा कदरे मुज़्तरिब सी कुर्सी पर बैठी थी। वो वक्फे वक्फे से सामने खामोश बैठी हनीन और मुकाबिल मुज़्तरिब से टहलते फारिस को देखती। उसके अपने चेहरे पे भी तफक्कुर छाया था। मैं अदालत नहीं जाऊंगी, मैं उनको किसी ख़तरे में नहीं डालना चाहती। उसने उंगलियां मरोड़ते हुए बात का आगाज़ किया। फारिस से रुक कर जैसे बहुत सब्र से उसे देखा।
कम अज़ कम अभी के लिए तुम्हें प्रोसिक्यूटर के सामने मेरी एलिबाई मजबूत करनी है, क्योंकि ये सच है, मैं कत्ल के वक्त इधर ही था।
लेकिन मैं अदालत नहीं जाऊंगी।
वो बात की बात है।
मगर अलीशा बेचैन हो रही थी। हनीन भी तो थी उस साथ हमारे साथ, क्या सिर्फ हनीन गवाही नहीं दे सकती? उसे कोई चीज़ बहुत ज़्यादा परेशान कर रही थी। मैं सोलह साल की लड़की हूँ, इनकी रिश्तेदार हूँ, मैं क्रेडिबल गवाह नहीं हूँ। हनीन ने पहली दफ़ा गुफ्तगू में मदाखलत की, वो भी काफ़ी एतमाद से। फारिस और अलीशा दोनों ने उसे देखा। हनीन ने शाने उचकाए। Ally McBeal, the Good Wife, Boston Legal वगैरह देखकर इतना तो पता चल ही जाता है। वो सब ठीक है, लेकिन मैं कहूँगी क्या? मुझे सब कुछ बहुत अजीब लग रहा है। कहीं मैं तो किसी मसले में नहीं पड़ूंगी। अलीशा अब भी हिचकिचा रही थी, क्योंकि अगर मैं किसी मसले में पड़ी तो मैं आपको अभी से बता रही हूँ, मैं इस सब से निकल जाऊंगी।
कम अज़ कम आज के लिए तुम इस सबसे नहीं निकल रही।
फारिस से काफ़ी सख्ती से उसका चेहरा देखकर कहा, जहाँ एक रंग आ रहा था एक जा रहा था। फिर गहरी सांस ली, सामने सोफे पर आकर बैठा और समझाने वाले मगर दो टोक अंदाज में बोला,
ये नेट जियो वाली कहानी प्रोसिक्यूटर को मत सुनाना। तुम बस एक टूरिस्ट के तौर पर यहाँ आई हो, अपनी दोस्त से मिलने, बात खत्म। समझ आई?
अलीशा के चेहरे पर नदामत सी फैल गई, मगर उसे सर हिला दिया। ओके। फारिस बेचैनी से उठकर आगे पीछे टहलने लगा। फिर घड़ी देखी। हनीन ने उसकी कैफियत देखकर कहा, आप फुप्पो को कॉल कर लें। फारिस ने सर हिलाकर फ़ोन निकाला, कॉल मिलाकर कान से लगाया। घंटी जाने लगी। मुलहका कमरे में मौजूद हावर के लैपटॉप पर सिग्नल आने लगा। फारिस के नंबर से कॉल जा रही थी। उसे चंद कीज़ दबाई, कॉल का रास्ता काटा और फारिस को फ़ोन बंद होने का पैगाम मिलने लगा। उसे सर झटक कर मोबाइल जेब में डाल लिया।
यकीनन वो आ रही होंगी।
हनीन ने खामोशी से सर को हम दिया। वो इस कार्रवाई में फ़ारिस का साथ ज़रूर दे रही थी, अलबत्ता वो खुश नहीं थी। उसे ज़ुमर का फ़ारिस के ऊपर शक करना, अलीशा के सारे मामले में घसीटा जाना, saadi की बेचैनी, हर चीज़ नाखुश कर रही थी। कितना ही अच्छा होता अगर ज़ुमर उसकी बात का एतबार कर लेती, मगर उसने साफ बेरुखी से कह दिया था कि वो इस केस में किसी के रिश्तेदार नहीं है। हनीन ने ये सब याद करके नागवारी से सर झटका। आंखें अभी तक सुर्ख मुतवरम थीं। पहले फ़ारिस मामू का गम और उसके बाद शुरू होने वाला ये अजीब सा पुलिस कचहरी कानून का चक्कर। मरहले और भी थे जहाँ से गुजरने के लिए। करबला किसने बस कर्ब बला भेजी है। ज़ुमर ने कार रेस्टोरेंट के बाहर रोकी, मोबाइल और पर्स उठाकर बाहर निकली। इधर उधर देखा, दरवाजे के करीब मेज़ पर रिजर्व लिखा यहाँ से भी नज़र आ रहा था। वो रेस्टोरेंट का ग्लास डोर खोल कर अंदर आई। वेटर से उस मेज़ के मुतालिक पूछा। ये मालूम होने पे कि उसी के नाम पर रिजर्व्ड है। वो वहाँ बैठ गई, फिर खड़ी देखी, वहाँ अभी तक कोई नहीं आया था। उससे कॉफ़ी ऑर्डर की और फिर उंगलियाँ आपस में मसलते इंतज़ार करने लगी। क्या वो वाकई ठीक कर रही थी? क्या वाकई उसे फ़ारिस की अहले से मिलने यहाँ आना चाहिए था? असूलन तो फ़ारिस को चाहिए था कि वो उस लड़की को उससे मिलवाने लेकर आता, लेकिन कोई बात नहीं, वो अपनी हुज्जत तमाम कर ले, वो saadi को दिखा दे कि वह वाकई उसके मामू के लिए कोशिश कर रही है। लेकिन क्या ये सब दिखाने का कोई फ़ायदा होगा? क्या वाकई उसके ऊपर से खुदगर्जी का लेबल उतरेगा? इन तमाम सोचों से सर झटक कर ज़ुमर ने अपनी तवज्जो वेटर की तरफ मबज़ूल की, जो अब कॉफ़ी लाकर सामने रख रहा था। जब तक उसने कप उठाया, सामने से कोई आता नज़र आया। ज़ुमर ने चौंक कर उधर देखा, वो ज़रताशा थी। स्याह लिबास पर सुरमाई दुपट्टा गर्दन में लपेटी वो खामोश नज़रों से देखती न करीब आई। कुर्सी खींची, सामने बैठी, कोहनियाँ मेज़ पे रखी, हथेली पे थोड़ी टिकाई, काफ़ी कीना दोस्त नज़रों से ज़ुमर को देखने लगी। ज़ुमर कदरे गैर मुतमईन अंदाज में कुर्सी के किनारे पे आगे हुई, सर के हमसे सलाम किया और पूछा, फ़ारिस कहाँ है? ज़रताशा ने हल्के से शाने उचकाए और ज़ुमर को बदस्तूर बिना पलक झपके देखते हुए बोली, ये तो आपको मालूम होना चाहिए, क्या आपने अभी उनके साथ लंच नहीं किया? लंच? मैं तो काफ़ी देर से उनका इंतज़ार कर रही हूँ। उन्होंने मुझे यहाँ बुलवाया था, मुझे किसी से मिलवाना था, लेकिन मुझे तो यहाँ कोई नज़र नहीं आ रहा। आखिर किससे मिलवाना था उनको? अपनी अहली भाई से? कत्ल के वक्त वो जिसके साथ थे। ज़ुमर को अब कुछ बहुत बुरा लग रहा था, मगर ना वो अपने महसूसियात समझ पा रही थी, ना ज़रताशा का रवैया जो अजीब नज़रों से उसको देख रही थी। आपके लिए कुछ ऑर्डर करूँ? ज़ुमर ने कहते हुए वेटर को इशारा किया। वो करीब आया तो ज़रताशा ने उस पर से निगाह हटाए बगैर महज जूस का ऑर्डर दिया। वो सर हिलाकर चला गया। ज़ुमर ने दोबारा खड़ी देखी और फिर मोबाइल को। आखिर फ़ारिस कहाँ रह गया और आखिर उसने अपनी बीवी को यहाँ पे क्यों बुला लिया? उसके दिल में कोई गिल्ट नहीं था, वो तो उसका पुराना स्टूडेंट था और कुछ भी नहीं। और हाँ, वो saadi का मामू भी था, मगर फिर भी ज़रताशा का अंदाज़ कुछ अजीब सा था, जैसे वो कोई दूसरी औरत हो। दूसरी जानिब ज़रताशा मुसलसल उसे देखे जा रही थी। अंदर ही अंदर कोई लावा सा पक रहा था। उसे यकीन हो चुका था कि वो फ़ोन ज़ुमर ने ही उसे करवाया था। फ़ारिस पे शक और बाकी सब उसे फ़ारिस की तवज्जो के लिए, उसका घर ख़राब करने के लिए कर रही थी। उसे सामने बैठी घुंघराले बालों वाली कॉफ़ी का मग घूंट घूंट पी रही लड़की बहुत बुरी लगी। आपकी और फ़ारिस की मंगनी होते होते रह गई थी, ये सच है ना? ज़रताशा ने अचानक से सवाल किया था। ज़ुमर को हैरत और शौक का एक झटका सा लगा। वो यकटक उसे देखने लगी। कप मेज़ पे आवाज़ के साथ रखा। ज़रताशा! अंदर ही गोपाल सा उठा। हैरत और गुस्सा बामुश्किल वो ज़ब्त कर पाई। आपको कोई गलतफहमी हुई है, ऐसा कुछ नहीं था। आप इनकार क्यों कर रही हैं? फ़ारिस से खुद इस बात की तस्दीक की थी कि वो आपसे शादी करना चाहते थे, लेकिन किसी वजह से ऐसा नहीं हो सका। अबरू उचका कर वो बोली। उसके अंदाज में जेलेसी थी, मासूम सी जेलेसी। ज़ुमर बिल्कुल सुन्न रह गई। अंदर कोई ज्वार भाटा सा पकने लगा था। उसे सुना था कि कुछ मर्द बीवियों पर धाक बिठाने को कहते हैं कि ख़ानदान की फ़लाँ और फ़लाँ लड़की मुझ पर मरती थी, ये और वो, मगर फ़ारिस से इस किस्म की बात की तवक्को ना थी। उसका दिल मज़ीद बुरा हुआ। ये इंतहाई अहमकाना बात है। अभी फ़ारिस आने ही वाला होगा, आप मेरे सामने ये बात उनसे पूछ लीजिएगा। जहाँ तक मेरा ताल्लुक है तो मेरी शादी तैयार है। ऐसे वक्त में इस किस्म की बात आपको करना और मुझे सुनना ज़ेब नहीं देता। वो शदीद बरहमी से बोलती रुख मोड़कर दूसरी जानिब देखने लगी। वो दो औरतें गलत वक्त और गलत मौके पे गलत मौज़ू छेड़ बैठी थीं। ज़रताशा ने हल्के से शाने उचकाए। जो आप कहें। वक्त गुजरता जा रहा था और फ़ारिस का कोई नामो निशान ना था। ज़ुमर ने कोई दसवीं दफ़ा घड़ी देखी, फिर सर्द लहजे में ज़रताशा को देखे बिना बोली, मुझे नहीं मालूम था कि फ़ारिस वक्त और वादे का इतना कच्चा है। इस वक्त उसको यहाँ पर होना चाहिए था। मुझे और भी बहुत से काम करने हैं। मैं नहीं जानती वो किधर है। ज़रताशा अब के ज़रा मुदाफ़ाना अंदाज से बोली, मुझे तो इनफैक्ट पता भी नहीं था कि वो इधर आ रहे हैं। मैं तो यहाँ शॉपिंग करने आई थी, आपको देखा तो इधर आ गई। वो लम्हे भर को रुकी। अब उसे ख्याल आ रहा था कि अगर फ़ारिस इधर आ गया और उसे यहाँ देखा तो फिर किस तरह वजाहत कर पाएगी। क्या पता ज़ुमर ने ये सब उसको फ़ारिस की नज़रों से गिराने के लिए किया हो। लहजे को ज़रा धीमा करके उसने बात जारी रखी। कल उन्होंने जिक्र किया था कि उन्हें आज आपसे मिलना है, इसलिए मेरा ख्याल था कि वही आने वाले होंगे। ज़ुमर ने उसकी बात को अहमियत नहीं दी। वो उसी तरह नज़रअंदाज की दूसरी जानिब देखती रही। उसकी फजूल और अहमकाना बातों पे अभी तक उसे गुस्सा आ रहा था। वो कोई मजाक था तो बहुत बुरा मजाक था। तभी फ़ोन की घंटी बजी। फ़ारिस का फ़ोन आ रहा था। ज़ुमर ने कॉल उठाई और उस लहजे में बोली, आप किधर हैं फ़ारिस? मैं आपका कितनी देर से इंतज़ार कर रही हूँ। चंद लम्हे खामोशी छाई रही, फिर आवाज़ उभरी,
Zumar, I am sorry.
hashim ने लैपटॉप पर उभरते अल्फाज सुने और थके थके अंदाज में सर कुर्सी की पुश्त पे गिरा दिया। जी, आप नहीं आ रहे? जुमर ने कहा, मगर यूं लगता था वो सुन नहीं रहा। वो कह रहा था जो उसे कहना था। कुछ अजीब था उसके अंदाज में। रुक रुक कर बोलता, बेतासुर सा अंदाज, मशीनी, ऑटोमेटिक।
मैं तुम्हारे करीब ही हूँ जुमर, लेकिन मैं यहाँ पर नहीं आ सकता। ये मेरी मजबूरी है। मुझे तुम्हें अपनी अहले भाई से मिलवाना था, क्योंकि सिर्फ तुम ही हो जिसे मेरे कातिल होने पर शक है, मगर मेरे पास कोई अहले भाई नहीं है।
ज़ुमर थक से रह गई। उससे बेइख्तियार फ़ोन को घूरा और फिर दोबारा फ़ोन कान से लगाया। फ़ारिस, मुझे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा कि आप क्या कह रहे हैं। उसे कब शक था फ़ारिस पे? वो सवाल और जवाब तो तफ्तीश का हिस्सा थे। वो क्या बुरा मान गया था? hashim मेज़ का सहारा लिए कुर्सी से उठा और फिर उसी कुर्सी के कदमों में उकड़ू बेदम सा बैठ गया। मेज़ की वोट में छुप कर सर दोनों हाथों में गिरा लिया, मगर फ़ारिस ज़ुमर की बात सुनने के लिए नहीं रुका। वो कहे जा रहा था।
और चूंकि मेरे पास कोई अहले भाई नहीं है, तो इसका एक ही मतलब है कि Faris Ghazi का कातिल मैं ही हूँ, और मैं उसे वाकई नहीं मारना चाहता था, लेकिन मुझे ऐसा करना पड़ा क्योंकि वो मेरी बीवी के साथ मिलकर मुझे धोखा दे रहा था।
ज़ुमर का दिमाग भक से उड़ गया। उससे बेयकीनी से सामने बैठी ज़रताशा को देखा, जिसका जूस आ गया था और वो स्ट्रॉ उसमें घुमाती कुछ मिक्स कर रही थी। मगन सी फ़ारिस की बात पर उससे ज़रा ज़रा जलन का शिकार, मगर फिर भी उसके चेहरे पे एक मासूमियत थी, बचकाना अंदाज। फ़ारिस, आप आप कहाँ हैं? उसे लगा वो मजाक कर रहा है। hashim उसी तरह बंद आंखों को उंगलियों से मसलता हूँ, सर घुटनों में दिए बैठा रहा हूँ, कर्व सा कर्व था।
I am sorry Zumar, मगर मैं वहाँ हूँ जहाँ मुझे होना चाहिए। मुझे अपनी बीवी और अपने भाई दोनों को ख़त्म करना था। ऐसा किए बगैर मुझे कभी भी सुकून नहीं आएगा, और हर चीज़ सही जा रही थी। मैं सारा शक वारिस के मुतल्लिका केस पे डालने में कामयाब हो रहा था, मगर मुझे ऐसा लगा कि तुम्हें मुझ पे शक है, तो मैंने सोचा कि मैं शक की तस्दीक कर लूँ। मैं तुम्हें बता दूँ कि मेरे पास कोई एलिबाई नहीं। तुम इस केस की प्रोसिक्यूटर हो। सवाए तुम्हारे हर कोई ये बात समझता है कि Faris Ghazi कत्ल केस में सबसे ज़्यादा भाग दौड़ मैं कर रहा हूँ, तो मैं बेगुनाह हूँ। सवाए तुम्हारे कोई भी मुझ पर शक नहीं कर रहा। अब ऐसी सूरत में जबकि तुम Faris Ghazi के मुतल्लिका फाइल्स निकलवाने के लिए कोर्ट से ऑर्डर लेने जा रही हो, अगर कोई तुम्हें गोली मार दे तो सबका शक उस मुतल्लिका केस तक जाएगा जिसकी वारिस तफ्तीश कर रहा था। Faris Ghazi पर कभी कोई शक नहीं करेगा। और रही ज़रताशा, तो तुम असल टारगेट समझी जाओगी और वो सिर्फ कोलेटरल डैमेज।
फ़ारिस, आप क्या कर रहे हैं? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। फ़ारिस, क्या आप मेरी बात सुन रहे हैं? ज़ुमर ने घबरा कर बामुश्किल कहना चाहूँ, उसके इर्द गिर्द जैसे धमाके हो रहे थे।